Good morning class. You have heard the name of Sarojini Naidu whom we call Nightingale of India. Sarojini Naidu का नाम सुना है आपने? बहुत famous poetess. आज उनकी लिखी एक कविता पढ़ेंगे. The Indian Weavers. OEM 2. Indian Weavers. Weavers, you know? Weavers, one who weaves. भारती जुलाहे. Indian Weavers. Weavers weaving at break of day. Why do you weave a garment so gay? Weavers, जुलाहे. जुलाहे कपड़ा बुनते हैं न? बुनकर जिनको बोलते हैं? Break of day. सुबा का समय है. सुर्योदय का समय है. Why do you weave a garment so gay? Sarojini Naidu पूछ रही हैं उनसे. Why do you weave a garment so gay? इतने सुन्दर चमकीले कलर का, इतने ब्राइट कलर का कपड़ा आप क्यों बुन रहे हैं? सुबा के समय बुनकर कपड़ा बुन रहे हैं. और उनसे Sarojini Naidu पूछती हैं कि आप इतने ब्राइट कलर का कपड़ा क्यों बुन रहे हैं? Blue as the wings of a helzine wild, we weave the robes of a newborn child. बुनकर वीवर्स जवाब देते हैं, Blue as the wings of a helzine wild, helzine kingfisher bird होती है, helzine चिडिया के समान, नीले रंग का, blue कलर का कपड़ा हम बुन रहे हैं, we weave the robes of a newborn child. एक नवजात शिशू के पोशाप का कपड़ा बुन रहे है, dress का कपड़ा बुन रहे है. समझ में आगया, first angel, समय है dawn, सूर्योदय, और सूर्योदय के समय कपड़ा बुना जा रहा है, जुलाहों के द्वारा, उसका रंग कैसा है, नीला, blue, और blue कलर का कपड़ा किसके लिए बुना जा रहा है, एक नवजात शिशू के पोशाप का कपड़ा बुना जा रहा है, Weavers weaving at fall of night, why do you weave a garment so bright? Fall of night, evening time, शाम का समय, why do you weave a garment so bright? Poetist asks the weavers, why are you weaving a cloth which is so bright, इतना चमकीले रंग का, इतना ब्राइट कलर का कपड़ा आप क्यूं बुन रहा हैं? Like the plums of a peacock, purple and green, peacock more, more के plums, पंखों के समान, green and purple, हरे और बैगनी रंग का कपड़ा हम बुन रहा हैं, We weave the marriage veils of a queen, क्या बुन रहे हैं? एक रानी के लिए, एक queen के लिए, उसके विवाह में सिर को कवर करने वाला, वेल होता है ना गुंगट, उस गुंगट का कपड़ा हम बुन रहे हैं, ठीक है, समझ में आ गया, ये कपड़ा कब बुना जा रहा हैं? इवनिंग टाइम पे, कलर, पर्पल एंड ग्रीन, और इट इस मेंट पर क्वीन्स मैरेज, ये बुना जा रहा हैं, एक रानी के विवाह के लिए, और कपड़े का रंग, पर्पल एंड ग्रीन हैं, लास्ट एंजा, वीवस वीविंग सॉलम एंड स्टिल, वोट डू यू वीविंग इन दा मून लाइट चिल, आपकी बुक में मॉर्निंग दिया हैं, आप उसको सुधा रहेंगे, दा वर्ड इस मून लाइट, मून लाइट, दा वर्ड इस मून लाइट, मॉर्निंग को रिप्लेस कीजिएगा मून लाइट से, वोट दू यू वीविंग इन दा मून लाइट चल, वाइट इस ए फेदर और वाइट इस अ क्लाउड, वीविव अ डेद मैंस फुनरल श्राउड, लास्ट स्टैंजा, वीवर्ज वीव कर रहे हैं, वीवर्ज कपड़ा बुन रहे हैं, बहुत सॉलम एंस्टिल, बहुत शान्त हैं, बहुत गंभीर हैं, और उन से पूछ रही हैं पोईटिस, वोट दू यू वीव इन दा मून लाइट चे, चंद्रमा की रोश्नी इतनी ठंड, और आप क्या मुन रहे हैं, वाइट असे फेदर और वाइट असे अ क्लाउड, पंखों के समान सफेद, बादलों के समान सफेद, हम एक मृत वेक्ति के कफन का कपड़ा बुन रहे हैं, अब इन तीनों स्टैंजास को देखिए, इसको मैं आपको एक छोटे से चाड के रूप में समझाती हूँ, you will be able to understand it more clearly, देखिए, कैसे कंपेर किया है, फ्स्त फॉलम, ताइम आप देखिए, ताइम आप देखिए, second column, color of the dress, color of the dress, third column, occasion, अवसर, and the fourth one is mood, उस समय जुलाहे का मनों भाव कैसा है, उसका mood कैसा है, ठीक है, तीनो stangas को आप देखेंगे, कैसे वो, एक दूसरे से करस्पोंड करते हैं, एक दूसरे से सम्मन्दित हैं, जुलाहे कपड़ा बुन रहे हैं, at break of day, time of the day हो गया, break of day means dawn, dawn यानि सूर्योदे, सूर्योदे के समय कपड़ा बुना जा रहा है, ठीक है, कौन सा कपड़ा, सरोजनी नाइडू पूसती है, why do you weave a garment so gay, इतने चमकीले रंका, इतने bright कलर का कपड़ा, आप क्यों बुन रहा है, blue as the wings of a hyalzine wild, kingfisher bird के कलर, पंकों के कलर के समान, blue कलर का कपड़ा, हम किसके लिए बुन रहे हैं, robes of a newborn child, तो color of the dress क्या आ जाएगा, blue, blue colored robes for a newborn child, ठीक है, अब देखिए, ये occasion क्या हो गया, बर्त, जन, देखिए, दिन की शुरुवाद किससे होती है, सूर्योदैसे, जन्व से, आ रहा है समझ में, दिन की शुरुवाद हो रही है, डाउन से, सूर्योदैसे, जन्व से, कपड़े का रंग क्या है, नीला, और ये नीला रंग प्रतीक होता है, आशा का, उमिद का, शान्तिका, हर दिन आपके लिए एक उम्मीद लेके आता है हर दिन से आपकी कुछ अपेक्षाएं होती है हर दिन से आपकी कुछ खुशियां जुड़ी होती है उसी तरह से हर बच्चे के जन्म से कुछ अपेक्षाएं, कुछ खुशियां, कुछ आशा, कुछ उम्मीद जुड़ी होती है तो उस समय मूड कैसा है? होप यानि आशा का, हैपिनस यानि खुशी का और पीस यानि शांती का होप, हैपिनस और पीस ये हो गया मनोभाव उस समय का सुभा का समय जिस दिन की शुरुवात हो रही है डौन से, जिन्दगी की शुरुवात हो रही है किस से? जन से तो जिस प्रकार हर नए दिन से हमारी कुछ न कुछ आशाएं जुड़ी होती है कुछ न कुछ खुशियां जुड़ी होती है शान्ती होती है सुभा के समय उसी प्रकार से बच्चे का जन्म भी आशा देता है, खुशी देता है और शान्ती Is it clear? First danger? Crystal clear? Okay, move on to the next danger Weaver's weaving at fall of night अब weaver's weave कर रहे हैं, जुलाहे कप्डा बुन रहे हैं At fall of night, शान के समय, the time is evening कौन सा समय है ये? शान का समय है, evening time है Why do you weave a garment so bright? फिर उन से पूछ रहे हैं, पोईटेस की इतना चमकीले रंग का, इतना ब्राइट कलर का कप्डा Why are you weaving a garment so bright? Like the plums of a peacock, purple and green कप्डे का कलर क्या है? Purple and green Purple and green किसके लिए? Marriage wales of a queen Marriage wales of a queen क्या कप्डा बुना जा रहा है? एक रानी के लिए उसके विवाह में The clothes meant to cover head सिर ढखने के लिए जो कूंगट का कप्डा होता है वो बुना जा रहा है जिसका कलर क्या है? Purple and green And the occasion is Marriage समय कैसा है? Occasion किसका है? Marriage का है? विवाह का है? और mood कैसा होगा? Happiness Happiness इसको समझे दिन का सबसे अच्छा समय शाम का जिन्दगी का सबसे अच्छा समय विवाह का Clear हो रहा है? शाम के समय जो कपड़ा बुना जा रहा है उसका कलर है Purple and green जो कलर शो करता है खुशी जुलाहा भी किस mood में है? खुशी के mood में है आ रहा है समझ में अच्छी तरह से? बिल्कुल clear? यहाँ दिन के सबसे खुबसूरत समय को जिन्दगी के सबसे खुबसूरत समय से compare किया है जुलाहा भी खुश है जिस कलर का कपड़ा वो बुन रहा है उससे साफ जाहिर हो रहा है कि जुलाहा बहुत खुश है कलर है Purple and green Marriage Wales of a Queen Clear? एकदम लास्ट अंजा Weevers weaving solemn and still Weevers weave कर रहे हैं जुलाहे बुन रहे हैं एकदम शान और गंभीर What do you weave in the moonlight chill? पोईटेस पूछ रहे हैं कि चंद्रमा की रोशनी ये moonlight है और इतना chill नी ठंड है क्या बुन रहे हैं? White as a feather and white as a cloud पंखों के समान सफेद बादलों के समान सफेद Weeve a dead man's funeral shawl पंखों के समान सफेद बादलों के समान सफेद हम बुन रहे हैं क्या? कफन का कपड़ा तो time है night राट का समय कपड़े का कलर क्या है? White White funeral shrub सफेद रंका कौन सा कपड़ा है ये? कफन का कपड़ा है और occasion क्या है? अवसर क्या है? मृत्यू death आप कल्पना कीजिए इस तरह का है जब महौल एक मरे हुए वेक्ती के लिए कफन का कपड़ा बुन रहा है तो क्या जू लाहाँ खुश होगा? कैसा है वो? serious, sad and serious बहुत कंभीर है, बहुत दुखी है इस टैंजा को समझेगा दिन का अंत हो रहा है रात से जिन्दगी का अंत हो रहा है मौद से जो कपड़ा बुना जा रहा है वो clear show कर रहा है सफेद रंग का funeral shroud के जुलाहा कैसा है? बहुत दुखी और कंभीर समझ में आ गया? आप देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें एक दूसरे से संबनेत है, related and correspond कर रहे है to the exercise, question number one what is the color of the cloth being woven at break of day? what is the occasion and mood? कौन से कलर का कपड़ा सुभा बुना जा रहा है और उस समय occasion क्या है और मूद क्या है have you written all these things? shall I wipe it out? okay what is the color of the cloth being woven at break of day? what is the occasion and mood? बताएंगे? सुभा के समय कौन सा कपड़ा बुना जा रहा है? occasion बोलिए बिटा blue color का कपड़ा किस के लिए? very good now जाच शिशू के लिए और occasion है birth और mood है hope, happiness and peace very good answer number one what is the color of the cloth being woven at break of day na अपन बर्च अपन बर्क अपन बर्क अपन बर्क अपन बर्क अपन बर्क अपन? answer one at break of day blue colored झालड पुरिब झालड ट्रिख प्रेस के लिव बॉब जॉड़ गाल जॉड़ तैंट कर दो बाद अड़ जोवब कि एूजर के चोवब बार्थ इस अचेजन and mood is of hope, happiness, and peace. Hope, happiness, and peace. Second question. Why is the bright colored clothes being woven in the evening? Bright color ka kapda sham ko kyun buna jara hai? Bright color ka kapda is liye buna jara hai क्योंकि sham ke samay ko din ka sab se acha samay manajata hai और उस samay joh kapda buna jara hai उसka color kya hai? Purple and green marriage wales of a queen. Licky answer. Bright colored Cloth is being woven in the evening as evening as evening is considered the best part of the day. Yeah, the best time of the day. It's the best time of the day. weavers are weavers are purple and green purple and green color purple and green colored marriage wales of a queen marriage wales of a queen marriage is the occasion marriage is the occasion and and mood is of happiness and the mood is of happiness now the next question is what is the color of the clothes being woven in the night what is the color and mood night me šaam ke sami koon sa kupda buna jara hai kis color ka kupda buna jara hai white color ka funeral shoud hai occasion hai death aur mood hai serious very good white colored funeral shoud is being woven in the night the occasion is death and mood is of is of sorrow sorrow and mood and the mood is of sad and solemnity sad and serious mood is of sorrow and solemnity now the last question is describe the different stages of life with the different colors of robes and the moods they denote the last question is different stages of life different stages of life different times of the day different colors of the robes and different moods compare compare okay the last question shall i wipe it out do you want to write do you want to write do you want to start start first and first and compare and and third these all things last question is very important the gist of the poem comes in it which you have read the whole summary which you have read the whole summary which you have read complete okay first we will tell you that different stages of life are which different stages of life different stages of life we have seen which stages of life are birth marriage and death answer 4 the different stages of life of life are kya kya hai birth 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 marriage and death and death and death and is being woven is being woven that denotes hope, happiness and peace hope, happiness and peace in the evening इसे के साथ ही लिखता है in the evening purple and green colored marriage of a queen marriage of a queen is being woven which denotes happiness in the night white colored funeral shroud is being woven is being woven that denotes sorrow and solemnity sorrow and solubility so this was your last answer I think you will be able to understand it समझ में आगया? कोई प्राब्लम तो नहीं है? is there any problem? shall I repeat something? कुछ दोराने के सरूवत तो नहीं है? okay so it the poem has been completed Indian weavers bye for now see you in the next class thank you अप्राब्लम तो नहीं बटाब्लमें, सब्राब्लट है